नमस्ते and welcome back to my cooking blog. आज share कर रही हूँ सिंपल से लंच की रेसिपी। एक्चुअली दिवाली या फिर कोई भी फेस्टिवल हो ना, उसकी तैयारियाँ इतनी ज़्यादा हो जाती हैं, इतनी सारी चीज़ें बनने लगती हैं कि जो हमारा रूटीन है ना, डेली का लंच है, डिनर है, उस पर हम ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते हैं। तो आज मैं आपके साथ में share kar rahi hu बहुत ही टेस्टी लंच की रेसिपी, लेकिन बहुत ही सिंपल है। एक्चुअली यहाँ पर मेरे घर के पास में पंजाबी अंकल रहते हैं, उनके हाथ का मैंने ये baingan ka bharta जब से खाया है ना, तो सोचा आप लोगों के साथ में भी इसको share करती हूँ। तो लंच जब बना रही है तो यहाँ पर दाल भी, भी मैं बना लेती हूँ। तो अरहर की दाल को नॉर्मली भिगो कर रख दिया था आधे घंटे के लिए, और जब ये अच्छे से भीग गई थी तो मैंने इसमें पानी, हल्दी और नमक डाल के इसको गैस पर पे चढ़ा दूँगी। यहाँ पर मेरे हस्बैंड कुछ बात कर रहे थे, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए कि मैं यहाँ पर चिल्ला रही हूँ, हम लोग कुछ बातें कर रहे थे। तो चलिए मेन चीज़ बना लेते हैं। तो यहाँ पर बैंगन रखा हुआ था एक दिन पुराना, तो मैं चेक कर रही थी कहीं कीड़े वगैरह तो नहीं है। और अब मैं यहाँ पर जो लहसुन की कलियाँ हैं ना, उसको थोड़ा सा कट करके बैंगन में इस तरीके से सेट कर दूँगी। तो ये तो बहुत बेसिक ट्रिक्स है, जो भी baingan ka bharta भूनते हैं तो वो इसी तरीके से भूनते हैं ज़्यादातर लोग। और एक ख़ास ट्रिक है जो कि मेरी मम्मी की है, जब भी हम baingan ka bharta भूनने के लिए तैयारी करते हैं ना, तो थोड़ा सा सरसों का तेल इस तरीके से आप इसमें लगा दीजिए। उससे क्या होगा, baingan ka bharta बहुत अच्छे से भुनता है, साथ ही साथ इसके जो छिलका है ना बाद में बहुत आराम से निकल जाता है। तो चलिए गैस पर हम इसको रख देते हैं और भुनने देंगे इसको लो फ्लेम पर। आप चाहे तो हाई फ्लेम पर भी भुनने दे सकते हैं। वैसे इतना टेस्टी लगता है ना दाल चावल पराठे किसी के साथ में भी। तो यहाँ पर तब तक थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेते हैं। प्याज जो है ना थोड़ी सी बड़ी बड़ी ही कट करेंगे, क्योंकि बैंगन के भरते में प्याज टमाटर थोड़ा सा खड़ा खड़ा होता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। एकदम देसी स्टाइल हम लोग बना रहे हैं, जो कि मैंने सीखा है पंजाबी अंकल से। वैसे मैं भी इस तरीके से बनाती हूँ, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट। तो सारी चीज़ें अच्छे से तैयारी हो गई हैं। अदरक भी कट गया है, लेकिन लहसुन हम ऑलरेडी सेट कर चुके हैं, तो लहसुन अब हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो चलिए कढ़ाई चढ़ा लेते हैं। तो ये देसी चीज़ है तो हम इसमें सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप नहीं खाते तो आप इसको घी से भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ी सा ज़्यादा ही ऐड करेंगे हम लोग। तेल अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इन दोनों का अच्छे तरीके से कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे। अब इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च। तो यहाँ पर ये कश्मीरी सूखी लाल मिर्च है, आप चाहे तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें अदरक ऐड कर देंगे और साथ में कटा हुआ प्याज। इन सबको मिलाने के बाद में मीडियम हाई फ्लेम पर हम इसको थोड़ी देर के लिए, मतलब दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज जो है ना थोड़ी सी खड़ी खड़ी ही रहनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है। प्याज को थोड़ा सा कम ही ब्राउन करेंगे, मतलब फिफ्टी परसेंट।
तो यहाँ पर देखिए थोड़े से करी पत्ते जो हैं तीन से चार मैंने तोड़ करके डाल दिए हैं, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम ऐड करते हैं ना बैंगन के भरते में, तो ये और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बन जाती है। इन सबको अच्छे से पका लेंगे। अब हरी मिर्च ऐड कर देंगे और जो हमने टमाटर कट करके डाले हुए थे ना उसको भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर ऐड किए हैं, आप चाहें तो एक भी ऐड कर सकते हैं अगर कम बना रहे हैं तो। टमाटर को जल्दी से पकाने के लिए थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और इसको ढक करके आराम से पकने देंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। जो बैंगन है ना वो भी हमने अच्छे से मैश कर लिया है, जिसमें आपको खड़ा खड़ा लहसुन दिख रहा होगा, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट देगा जब ये बाद में हम इसको मिक्स करेंगे। तो ये हमारे जो टमाटर हैं ये भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, तो हम इसको एक बार अच्छे से स्पैचुला की सहायता से इसको मैश कर लेते हैं। तो आपको किस किस को baingan ka bharta खाना पसंद है? हमारे यूपी में तो इसको बहुत अच्छे से बनाया जाता है, लिट्टी चोखा टाइप का। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मटर। तो ये फ्रोज़न मटर है, तो मैंने इसको थोड़ा सा गर्म पानी में उबाल लिया था, उसके बाद इसको ऐड कर देंगे और टमाटर के साथ में थोड़ी देर के लिए, मतलब एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे, इसको पका लेंगे। तो हम इसको ढककर पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी सॉफ्ट रहती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसिक मसाले, तो थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप ऐड कर सकते हैं कि मैंने सूखी लाल मिर्च ऐड की है, इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर दिया था। इन सब चीज़ों को एक से दो मिनट अच्छे से पका लेंगे। नमक यहाँ पर मैंने थोड़ा सा और ऐड किया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा नमक इसमें कम लग रहा था। तो इन सबको मिलाने के बाद में ढक देंगे और मसालों को एक मिनट के लिए पक जाने देंगे। जब इसमें अच्छे तरीके से ऑयल रिलीज़ हो जाएगा ना, मतलब जो ऑयल है अगल बगल मसाले से निकलने लग जाएगा, तो हम अपना बैंगन ऐड कर देंगे, baingan ka bharta जो भी है। और इन सब चीज़ों को डालने के बाद में थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया हरा धनिया ऐड करने के बाद अब हम अच्छे तरीके से बैंगन को सारी चीज़ों के साथ में मिला देंगे और अब मीडियम हाई फ्लेम पर इसको एक से दो मिनट पकाएंगे। तो थोड़ा सा हाई फ्लेम पर ही पकाएं, इससे इसमें ना थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर आने लग जाता है। तो वीडियो किस किस को पसंद आ रहा है, वीडियो को Like Share Subscribe ज़रूर से कर दीजिएगा। तो ये देखिए पकाते हुए मुझे इसको एक से दो मिनट हो गए, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और और सबसे सीक्रेट चीज़ एक चम्मच शुद्ध देसी घी ज़रूर से ऐड कीजिए, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, एकदम जैसे हम लोग गांव वगैरह में खाते हैं ना, बस बिल्कुल वैसे ही। और बस इसको ढक करके रख दीजिए जिससे कि धनिए और घी का फ्लेवर जो है ना अच्छे तरीके से भरते में आ जाएगा। तो ये बहुत सिंपल वे में है, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है अगर आप इसको मन से और बहुत अच्छे से बनाते हैं। तो ये देखिए ये दाल चावल के साथ तो बहुत अच्छा लगता है, स्पेशली सूखे चावल के साथ तो मुझे ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है। पराठे के साथ में तो इसका जवाब ही नहीं है। तो बस इसको रख लेंगे और देखिए कितना टेम्पटिंग बना है। बक उसी कढ़ाई में हम बाकी जो हमारी दाल है ना उसी कढ़ाई में हम इसका तड़का लगा देंगे, क्योंकि जिस कढ़ाई में baingan ka bharta बनता है ना मुझे उस कढ़ाई में दाल बहुत अच्छी लगती है। आप चाहें तो किसी और पैन में बना सकते हैं। तो घी में थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, हींग ऐड करेंगे, लहसुन की काट के अच्छे से ऐड कर देंगे। जब लहसुन हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तो हमारी जो दाल है ना उसको ऐड कर देंगे। दाल में अच्छे तरीके से उबाल आ जाने देंगे और जिस भी कंसिस्टेंसी की पतली या फिर गाढ़ी आपको चाहिए उस हिसाब से दाल बना लेंगे। कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और यहाँ पर रेडी हो गया है हमारा एकदम सिंपल और बहुत टेस्टी सा लंच। क्योंकि दिवाली वगैरह होती है ना, बाहर का खाना तो हो ही जाता है, लेकिन इसके आगे तो सारे खाने फेल हैं। तो चलिए यहाँ पर चावल भी बना लेते हैं क्योंकि हमारे यहाँ दिन में तो रोटी कोई खाता नहीं है। तो चलिए ये सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you so much, bye bye.